क्या आपको पता है बालू बहुत ही बुद्धिमान जीव होते हैं। अगर किसी शिकारी ने इनका शिकार करने के लिए कोई चारा डाला है तो बालू इसे अच्छी तरह से समझ जाते हैं और चारा सावधानी पुर्वक खाते हैं। जंगल के भालू 30 साल के आयू तक जीते हैं जबकि बंदी भालू जिने माना द्वारा कैट किया गया हैं 47 साल तक जी सकते हैं। भालू के शरीर पर खालों की कई परतों होते हैं छोटी परत उसे गर्म लगती है जबकि बड़ी परत उसकी चमड़ी और खाल की छोटी परतों को पानी से बचाती है केवल धुवे भालू ही पूरे मासारी होते हैं जबकि बाकी के सारे भालू, सर्वभक्षी, अर्था, जानवर और पौदे दोनों खाने वाले होते हैं सुर्य भालू के पंजे सबसे दादा बड़े होते हैं इसके अनावा इनकी जीब भी सबसे लंबी होती है जो कि इसाड़े 9 इस तक पहुच जाती है भालू 64 किलोमेटर प्रती घंटे के रफ्तार से भाग सकते हैं जो कि एक दोड़ते हुए गोड़े को पकड़ने के लिए प्रयापत हैं सबसे तेश मनुष्य जो अब तक जीवित हैं मतलब की यूसेन बोल्ड वैं 43 क्लोमेटर प्रती गंटे की रफ्तार से तोड़ सकते हैं एक साधरान भालू की हद्धे गती 40 प्रती मिनट होती है जबकि एक शेतकाली नीन में सो रहे भालू की हद्धे गती 8 प्रती मिनट होती है कुछ भालू अपनी दोनों टांगों पर चल सकते हैं इसलिए कभी दूर से देखने पर ऐसा लगता है कि जैसे कोई मनुष्य विचितर ढंग से चल जहें काले भालू पूरी तरह से काले नहीं होते हैं बलकि एक कुछ इंदर जनुच जैसे होते हैं इसकी चमड़ी काली से लाल भूरी और फिर सफैद थोड़ी सी सफैद होती है भालू ऐसे स्थन पाई हैं जो कीर रंगों में भी देख सकते हैं जबकि जाहतर रंगों की जगे तरंगों का उप्योग करते हैं संसार का सबसे साधरन भालू भूरा भालू है भालू की टांगे कमान जैसी होती है यह इनकी पकड़ और संतुलन को और बहतर बनाते हैं एक तैड़ने वाला दुरुवे भालू पानी में 8 फूट लंबी चलान लगा सकता है एक पॉंडा भालू के यह त्रिक्त अंगुठा होता है जो कि एसल में उसकी कलाई के उबरी हुई हडडी होती है यह उसे बास को खाडने में सहता करती है एक पॉंडा भालू एक दिन में 20 किलो तक बास खा सकता है जैत्ये पॉंडा भालू का सिर बहुत बढ़ा होता है बैक्यानिक पहांते हैं कि यह इसके मजबूट जबड़े और गर्दन की मास पेशियों के लिए होता है जो कि इने बास चबाने में साहता करते हैं बास इनकी खुराक का 99 परतिश्चत हिस्सा है और बाकी का एक परतिश्चत मास पर लगे कीड़े होते हैं या फिर मास जो इनको कहीं पर मिल जाता है दक्षणी अमेरिकी भालू का पसिंदिता भोजन दीमक है इन भालू के अगले दात नहीं होते हैं इसलिए ये छत्ते में फसिंदिमक और पीड़ों को आसानी से चूस लेते हैं अब तक ज्याद जादतर भालू सब कुछ खा सकते हैं यहां तक की सुनो बाइट, इटे, इंजन तेल और रबड के बूट भी अमेरिका के लगबग 98% ग्रिजीली भालू अलास्का में रहते हैं एक दुरुवे भालू बिना आराम किये 160 किलोमेटर तक तहर सकता है भालू भी मनुष्य की तरह अच्छी तरह से देख सकते हैं पर उनके सुनने की शंता हमसे थोड़ी कम होती है पर भालू की सुगने की शंता मनुष्य से सोगना ज्यादा होती है दुरुवे भालू 32 किलोमेटर दूर की गंद को आसानी से सुग सकते हैं इसके अलावा बर्फ के अंदर 3 फिट तक गड़ी उसमूंत्री मचली की गंद तो आसानी से सुग सकते हैं बियर अंग्रेजी का एक पुराना शब्द है जिसका आध है चमकता भूरा भालू संयुक्त रसी का पार्टी का चीन है जो कि उनकी शक्ति और गौरों को दर्शाता है इसके अलावा कई परी कहानियां और मित्थक कहानियों में भी भालू आता है एक वाज धुरूबय भालू का बदन चारसाज सी किलो तक होता है जो आट वैसक मनुष्यों के पराबर है पर मादा धुरूबय भालू नर्ज से 50% छोटी होते हैं कुछ ऐसे काले भालू भी होते हैं जो सफेज भालू में बदल जाते हैं यह भालू बहुत दुलब होते हैं, कुछ अमेरिकी मानते हैं कि इनके पास कोई देविक शक्ती होती है भालू का क्रमिक विकास छोटे से बड़ा हुआ, पहले से भालू मैज एक कुट्टे के आकार के थे अग तक का सबसे पुराना ग्याद भालू, डाउन बियर है, जो दो क्रोड साल पहले धर्ती पर रहता था और उसका आकार मैज एक छोटे कुट्टे के जितना है भालू कभी भी आस्ट्रिलिया और ट्राणिटिका में नहीं रहते हाला कि अफरीका में भी वर्तमान समय में भालू नहीं पाय जाते पर भालू के अधिकतार कंकाल अफरीका में ही मिले है वैक्यानिक अभी भी अंजान है कि ये सब अफरीका में क्यों नहीं रह रहे है दक्षिन अमेरीकी भालू एकलोते भालू हैं जो कि रात्री को अधिक क्रियाशिल देते हैं दुरुव्य भालू की चमडी के एक इंच वर्क के शेते में 9600 के लगबत बाल होते हैं भालू के पैरों के अगले पंजे पिछले पंजों से अधिक बड़े होते हैं तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें लाइक करें सिस्क्राइब करें और बने रहें ऐसे ही अमेस्जिंग पैक्ट के साथ